दोस्तों यहाँ पर पिक्सल एक्सपीरियंस और Pixel Experience Plus दोनों का लेटेस्ट अपडेट आ चुका है हमारे poco f1 के लिए। तो आज हम इस रोम के बारे में पूरा डिटेल में देखेंगे, क्या चीज़ें नई हैं, क्या इंप्रूव है और इंस्टॉलेशन प्रोसेस सबसे लास्ट में देखेंगे। तो चलिए लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले बात करते हैं रोम की। तो रोम काफ़ी स्मूथ और काफ़ी अच्छी है। उसके बाद सेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पर हम चलते हैं अबाउट सेक्शन में, और अबाउट सेक्शन में जैसे कि देख पा रहा हूँ एंड्रॉयड 11 पे रोम रन कर रहा है। लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है जून का, ईट्यूड कर्नल यूज़ किया गया है यहाँ पर। और उसके बाद कुछ एक्स्ट्रा और दूसरे फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जैसे जी कैम है वो परफेक्टली वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद मैं यहाँ पर आपको एन एक्स कैमरा भी चेक करवा देता हूँ। एन एक्स कैमरा के भी सभी मोड्स बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सी लिनक्स जो है वो इन्फोर्सिंग है, बहुत अच्छी बात है। रोम काफ़ी स्मूथ है। उसके बाद कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर बैटरी सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पे थर्मल्स वगैरह देखने को मिल जाएगा। तो जैसे कि गेम्स का आपको थर्मल वगैरह देखने को मिल जाएगा, बैटरी यूजेस वगैरह आप देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन में चलते हैं डिस्प्ले की। तो यहाँ पे डार्क थीम, नाइट लाइट सभी चीज़ें पहले जैसे वर्क कर रही थी अभी भी बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रही हैं। कलर प्रोफाइल वगैरह देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर स्टाइल्स और वॉलपेपर्स बहुत सारे देखने को मिल जाएंगी और उसके बाद ग्रिड्स भी यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। उसके बाद बात करें नेक्स्ट ऑप्शन की, तो यहाँ पर आपको ऑटो रोटेशन जो है 180 डिग्री का फुल वर्किंग कंडीशन में देखने को मिलता है, कोई दिक्कत नहीं है। नॉच बिहेवियर वगैरह हिडन वगैरह कर सकते हो। Double tap to wake, double tap to sleep perfectly work कर रहा है जैसे कि आप देख पा रहे हो। उसके बाद नेक्स्ट कुछ ऑप्शन की बात करें तो साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद बात करें सिक्योरिटी की, तो फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट सभी चीज़ें परफेक्टली वर्क कर रही है। फेस अनलॉक जो है आईआर फेस अनलॉक वो इंप्रूव कर दिया गया है, पहले से काफ़ी जल्दी फास्ट में ओपन होता है। ऐप लॉकर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद सिस्टम की बात करें तो यहाँ पर गेस्चर में आपको कुछ कुछ सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि पावर मेन्यू में कुछ कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस ऐड किया गया है, तो आप इस तरह से इसमें शॉर्टकट्स ऐड कर सकते हो। उसके बाद थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट जो है परफेक्टली वर्क कर रहा है और भी पार्शियल स्क्रीनशॉट भी देखने को मिल जाएगा इसमें। तो यहाँ पर हम बटन्स में चले जाते हैं तो यहाँ पर नेविगेशन गेस्चर वगैरह यूज़ कर सकते हो, कॉम्पैक्ट लेआउट कर सकते हो, नेविगेशन जो इन्वर्ट कर सकते हो कीज़ को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको एंड कॉल भी देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे लॉन्ग प्रेस फॉर टॉर्च वो भी दिखा दूंगा मैं आपको अभी, तो एक मिनट। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो लॉन्ग प्रेस पावर की टॉर्च इनेबल वाला फंक्शन भी परफेक्टली वर्क कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर आप आंसर कॉल कर सकते हो वॉल्यूम की इसको प्रेस करके। पार्शियल स्क्रीनशॉट का सपोर्ट भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा।
उसके बाद हम चलते हैं यहाँ पर स्टेटस बार में, तो यहाँ पर आप नेटवर्क स्पीड वगैरह दिखा सकते हो, ठीक है, सिस्टम बार, ठीक है, सिस्टम आइकन्स वगैरह ऐड कर सकते हो, क्लॉक का position, seconds, AM PM, battery style, portrait circle, battery percentage, सभी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पर ब्राइटनेस स्लाइडर आप शो ऑलवेज भी कर सकते हो, ये काफ़ी अच्छी बात है, ठीक है। कॉलम्स रोज वो भी है, देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर यही चीज़ें थी। अब मैं एक बार आपको सेफ्टी नेट भी चेक करवा देता हूँ। इसका, इसका सेफ्टी नेट जो है डिफ़ॉल्ट भी पास है, रूट करने के बाद भी पास है, कोई दिक्कत नहीं है। रोम को काफ़ी अच्छी तरह से ऑप्टिमाइज़ किया गया है, काफ़ी स्मूथ वर्क कर रहा है रोम, कोई लैग वैग का इशू वगैरह देखने को नहीं मिल रहा है, काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है रोम। परफॉर्मेंस भी काफ़ी ठीक ठाक देखने को मिल जाती है आपको इसमें। और सबसे अच्छी बात, बैटरी बैकअप भी अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी, फास्ट चार्जिंग का भी देखने को मिलेगा सपोर्ट। और यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो, मैं स्क्रीनशॉट भी ले पा रहा हूँ और सिलेक्ट करके वहाँ पे मैं नेम को भी कॉपी कर पा रहा हूँ। कोई मतलब बिल्कुल स्मूथ है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब आ जाते हैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस पे। तो सबसे पहले अपने फ़ोन को कस्टम रिकवरी में बूट करना है। कस्टम रिकवरी कैसे इंस्टॉल करते हैं, इससे रिगार्डिंग वीडियो आई बटन पे मिल जाएगा। सबसे पहले हमें चले जाना है वाइप बटन पर, जैसे कि आप देख पा रहे हो, और उसके बाद एडवांस वाइप पे डेल्विक कैश सिस्टम विंडो डेटा इन सबको सिलेक्ट करके सिंपली स्वाइप कर देना है। जैसे ही ये कंप्लीट हो जाएगा बैक जाना है, इंस्टॉल पे जाना है, रोम सेलेक्ट कर लेनी है आपको अपनी। लिंक डिस्क्रिप्शन में है सभी चीज़ों की। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली स्वाइप कर देना है। तो मैं वीडियो को थोड़ा फॉरवर्ड कर देता हूं ताकि आपको जल्दी जल्दी दिखा सकूं। तो जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको फिर से बैक जाना है, वाइप पे जाना है और यहाँ पर फॉर्मेट डेटा करके आप रीबूट सिस्टम कर सकते हो। लेकिन बेटर रहेगा आप यहाँ पर DFE फ्लैश कर दो, ठीक है, और उसके बाद रीबूट सिस्टम पे क्लिक कर दो, क्योंकि जो पिक्सल की रिकवरी होती है ना, स्टॉक रिकवरी, वो कभी-कभी आ जाती है और हमारी कस्टम रिकवरी हट जाती है। तो इसका ध्यान रखना है हमें, कोई DFE या फिर मैजिस्क फ्लैश कर दोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा।
उसके बाद आप
रीबूट सिस्टम पे जैसे ही क्लिक करोगे थोड़ी देर में आपका फ़ोन चालू हो जाएगा। चैनल पे नया आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, एक बार प्लेलिस्ट चेकआउट करो, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस बना रखी है, आपको पसंद आएंगी।